हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा यदि पशुओं के आंतरिक कीड़े यानी जो Internal कीड़े, पशुओं के पेट में कीड़े और बाहर कीड़े, घाव के अंदर बाहर कीड़े हो जाए या घाव में स्किन में किसी भी तरह के, यानी आंतरिक व बाहरी दोनों तरह के कीड़ों को मारने के लिए आपको कौन सा सिर्फ एक इंजेक्शन और उसकी सिर्फ एक ही Dose एक ही दिन आपको उसकी लगानी है। कौन से ऐसा एक इंजेक्शन है, कौन सी उसकी एक Dose है, कितनी Dose देनी चाहिए, उसके बारे में आज की वीडियो के अंदर आपको शॉर्ट में बता दिया जाएगा। वीडियो को स्किप करके मत देखना, पूरा देखना सही जानकारी के साथ। जो इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार आप इस चैनल को देख रहे हैं तो पहले आप इस चैनल को Subscribe कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबा लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको बहुत ही सही सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। लॉन्ग में देखना है, बड़ी वीडियो देखनी है तो वेट पेट एंड कैटल पर देख सकते हैं, शॉर्ट में देखनी है तो आप इस पर भी देख सकते हैं। और बहुत ही इस तरह के कह रहे थे कि सर Veterinary Medicine की जो पूरी डिटेल सी वीडियो बनी हुई है इंजेक्शन के बारे में, दो अपना चैनल है The Choudhary Rar, उस पर पूरी All Veterinary Medicine के इंजेक्शन पाउडर लिक्विड सभी के बारे में वीडियो बनी हुई है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देख के मिल जाएगा, वो आप जा कर के देख सकते हैं। यदि आपके पशु में किसी भी तरह के Internal parasite हैं, आंतरिक परजीवी हैं, जिसमें किसी भी तरह के वर्म्स हैं, उनको किल किया जाता है। रही बात एक्सटर्नल है, यदि आपके पशु में बाहर शरीर पर जो गांठें बननी है उनसे कीड़े निकले या घाव हो गया उसके अंदर कीड़े हैं, घाव नहीं भर रहे हैं, उसमें कीड़े हो गए, तो इसके लिए कौन सा इंजेक्शन। इसी के साथ साथ यदि आपको उसमें बाहर जो यदि जू चिचड़ किलनी आ गई हैं, बहुत ज़्यादा तंग कर रही हैं, इसी के साथ साथ यदि आपके पशुओं पर शरीर पर बहुत ज़्यादा मक्खियाँ बैठती हैं तो भी आप उस तरह के इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। यदि वह इंजेक्शन आपके पशु में जो Internal parasite व External parasite दोनों को किल करने का काम करता है। देखो कौन से ऐसे इंजेक्शन के बारे में बता रहा हूँ, मैं इंजेक्शन बता रहा हूँ जो कि है जेनेक्स का डूरामेक्ट, जिसके अंदर साल्ट आता है डोरामेक्टिन। ये इंजेक्शन आप उस पशु को लगा सकते हैं जो इस तरह का ये इंजेक्शन आता है। ये इंजेक्शन जो 10 एम एल का है। रही बात इसकी Dose, तो Dose आप इसे 1 एम एल पर 50 के जी बॉडी वेट इंट्रामस्कुलर व सबकट दोनों रूट से आप इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं, यानी मांस में भी लगवा सकते हैं और त्वचा में भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। रही बात जो ये इंजेक्शन आपका जो पशुओं का बॉडी वेट 400 से 500 केजी है तो इसे आप 10 एम एल लगाना है। यदि जिन पशुओं का बॉडी वेट यदि 100 केजी है तो उसे सिर्फ और सिर्फ 2 एम एल से ज़्यादा नहीं देना है, यानी इसकी Dose भी आपके पशु को ज़्यादा नहीं देनी है। जिन पशु का जितना बॉडी वेट होता है उसी के अनुरूप आपको दे देना है। जिन पशु का बॉडी वेट 400 केजी है, आपको लग रहा है कि 400-500 के बीच में, तो 10 एम एल आप एक साथ दे सकते हैं। सिर्फ आपको इस इंजेक्शन की एक ही Dose देनी है। ऐसा नहीं है कि आपको दूसरे दिन रिपीट करना है, तीसरे दिन रिपीट करना है, बिल्कुल भी नहीं। एक बार लगाने के बाद में आप 90 दिन तक आपके पशुओं के शरीर के अंदर ये असर करेगा। तो 90 दिन यानी तीन महीने बाद में आप इस इंजेक्शन की डोज रिपीट कर सकते हैं। रही बात इसके बारे में और भी बहुत अच्छे इसका उपयोग किया जाता है, तो इसके बारे में यदि पूरी जानकारी लेनी है तो वेट पेट एंड कैटल चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। यदि आपको इस पर चाहिए तो इस पर भी, भी आपको मैं वीडियो बना दूंगा कि ये इंजेक्शन आपके पशु में अन्य रोगों के अंदर भी कौन कौन से रोगों के अंदर ये दिया जाता है। रही बात ये इंजेक्शन यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है, गाभिन है, दूध देने वाला पशु है, उनमें भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा डोज आपको इसकी देनी नहीं है। दोनों में किसी भी तरह के आपके पशुओं को घाव को भरने में, कीड़ों को किल करने के लिए ये इंजेक्शन बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। जू चिंचड़ को भी नष्ट करने का ये काम करता है यदि बहुत ज़्यादा आपके पशु में लग चुकी है तो। और जैसे यदि आपके पशु का दूध डाउन हो गया या आपका पशु कमज़ोर रहता है तो उस स्थिति के दौरान भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशु चिकित्सक के द्वारा करवा सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी है कमेंट में लिखें, मेरी वीडियो को अपने पशुपालक वेटरनरी असिस्टेंट उनके साथ आप शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।